दोस्तो सब्सक्राइब किजिए मेरी चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आजरोंॆ करें गया थिके दोस्तों तो में यहाँ पे आपके लिए कुछ बेजिक पोइंट करके रखें तो यहां पर में दुस्तों आपको पेले में जो हमारा इंगिलर जेस वह उसके बारे में कुछ उन और टांट करकर रहारे वो आपको मैने है समझा देता हूं दोस्तों तो AngularJS है It is totally free and open source तो AngularJS में आप आपको कोई पेड नहीं करना परता है यानि कि आपको कोई पेसे नहीं देना परता है It is totally free and open source आप कहीं भी भी यूज़ कर सकते हैं Developed by Google दोस्तों तो AngularJS है उसको Developed by Google लहीं किया है ठीके It is used to create single page web application with MVC तो आपको पताई हो गया दोस्तों कि MVC क्या है Module View and Control ठीके दोस्तों तो AngularJS की मदद से आप single page web application create कर सकते हो दोस्तों तो इसे आप अगर चाहो तो HTML और CSS के साथ भी binding कर सकते हो ठीके तो इसको आप बोलें के data binding तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ It is a JavaScript framework It is library written in JS तो दोस्तों यह AngularJS है वो JavaScript के एक framework की है और उसकी library है वो JS में लिखी गई है ठीके AngularJS start with script tag तो आपको भी पता ही है कि script tag को के से आप फाइल लिंक कर वाथ है JS की तो दोस्तों मैं आपको पहले एक बत यह बता देता हूँ कि अगर आपको basic knowledge होना चाहिए jQuery और JavaScript का तो यहाँ पर आपको यह AngularJS सीखने में बहुत ही आसानी होगी तो यहाँ पर AngularJS start with script tag तो यहाँ पर इसकी script tag से शुरूआत होगी तो यहाँ पर दोस्तों when you saw ng- यानि कि यहाँ पर मैं लिखा है ng- और star star की जगा आप कोई भी मानलोग HTML देगे तो यहाँ पर आप देखेंगे अगर ng अगर यहाँ पर लिखा है ng-app अगर यहाँ लिखा है ng-modal कुछ भी लिखा है दोस्तों तो आप वो ही समठना कि यह है यह पर वो AngularJS में ही create हुई है ठीक है तो मैंने यह topic आपको समझा दिया है its expression written in double curly bracket दोस्तों तो जो इसके expression है वो कहाँ पर written होगे यहाँ पर ठीक है मनलोग मुझे कोई variable है तो यहाँ पर यह variable हो गया इसके तो इसको return कहाँ पर करना है यह दोनों curly bracket में है ठीक है friends AngularJS provide direct output without refresh the web page we can call it data binding दोस्तों तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि अगर मनलोग आपके पास एक text box है और यहाँ पर आप उसमें लिखते है red तो directly अगर इसका background आप रेट करना चाहेंगे तो direct without refreshing the web page तो आप उससे refresh page के किये बगर आप उसे directly output देख सकते हैं तो मैंने last point लिगा है basic knowledge of javascript and jquery तो दोस्तों अगर आपको javascript और jquery बिल्कूल ही नहीं समझाते हैं अगर आपको नहीं आती तो मेरे चैनल के playlist में मैंने अभी simply basic javascript को jquery के total upload कर दिये तो आप वो भी देख सकते हो ताकि आपको AngularJS सीखने में बहुत आसानी होगी ठीक है दोस्तों तो आया issue में अभी close कर देता हूँ तो यहाँ पर मैं अपना browser open कर लेता हूँ दोस्तों और आपको एक basically इसकी website है उसके बारे मैं आपको intro देता हूँ पहले तो दोस्तों आपको यहाँ पर Google पर लिखना है मेरा net slow चल रहा है यहाँ यहाँ पर बिने वाइफ़व कनेक करके नहीं रखा था तो दोस्तों Google पर आपको शिर्फ लिखना है AngularJS क्या लिखना है शिर्फ AngularJS और यहाँ पर Google पर आपको सर्च करना AngularJS और आपके सामने यह open हो जागए तो जो पहली website है angularjs.org वो इसकी professional और official website है ठीक है दोस्तों तो यहाँ पर आप देख सकते AngularJS JavaScript based open source and web application framework mainly maintained by Google तो दोस्तों यह था AngularJS का intro तो इसका stable release है वो 1.7.5A उसका previous release है वो 1.7 था दोस्तों इसी latest version को हम सिखेंगे ठीक है तो दोस्तों आप देख सकते written in JavaScript तो यहाँ पर लिखा है written in JavaScript यानि कि यह AngularJS है पूरा का पूरा JavaScript में डेवलोप हुआ है ठीक है दोस्तों तो यह था हमारा introduction और अगले वीडियो में देखेंगे कि AngularJS है उसको हमें कैसे इंस्टोल करना है उसकी फाइल को कैसे attach करवाना है HTML के साथ वो सब कुछ अगले वीडियो आप बिलकुल ध्यान से देखेंगे दोस्तों तब तक के लिए टेक केर बाइ फ्रेंट्स मेरी चैनल को आप अपने सब्सक्राइब नहीं कर सब्सक्राइब कर लिजेगे क्योंकि मेरी वीडियो सबसे पेले देखने के लिए टेक केर बाइ फ्रेंट्स